Welcome to computer class. आज की इस क्लास में हम chapter number seven know about virus के बारे में जानने वाले हैं। हमने इससे पहले वायरस का मीनिंग अच्छे से समझ लिया है। आज हम करेंगे टाइप्स ऑफ कंप्यूटर वायरसेस। अब आपके पास कंप्यूटर वायरस का मतलब आपको अच्छे से समझ आ गया है। अब हमने करना है कि जो आपके कंप्यूटर वायरसेस होते हैं उनके कितने प्रकार होते हैं, जो आपको पेज नंबर 44 पर दिया हुआ है। आज मैं आपको स्टार्टिंग के थ्री वायरसेस के बारे में बताने वाली हूँ, जिसमें सबसे पहला वायरस हमारे पास है boot sector virus. Boot sector virus हमारे पास एक ऐसा वायरस है जो सबसे ज़्यादा डेंजरस होता है, मोस्ट डेंजरस वायरस इसे कहा जाता है, मतलब सबसे अधिक खतरनाक वायरस इसे कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये हमारी मेमोरी डिस्क को ख़राब कर देता है, ये हमारी मेमोरी डिस्क को हार्म करता है, उसे नुकसान पहुंचाता है। आप सभी को पता है कि कंप्यूटर अपना डेटा, जो भी हम कंप्यूटर में कोई भी चीज़ बनाते हैं, चाहे वो आपकी फ़ाइल हो, आपका डॉक्यूमेंट हो, वो कहाँ सेव होती है? मेमोरी डिस्क में वो सेव रहती है, मतलब उसकी मेमोरी में वो सेव रहती है। तो जो बूट सेक्टर वायरस है वो उसे ही नुकसान पहुंचाता है, कंप्यूटर की मेमोरी को नुकसान पहुंचाता है। और जब वो कंप्यूटर की मेमोरी को ही नुकसान पहुंचा देगा तो हमें हमारी इंफॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी, इसीलिए इसे सबसे डेंजरस वायरस भी कहा जाता है। इसके यहाँ पर एग्जाम्पल दिए हैं पॉलीबूट बी और एन टी ई एक्स ई। ये दो क्या है? ये बूट सेक्टर वायरसेस के कुछ एग्जाम्पल, मतलब उदाहरण आपके पास यहाँ पर दिए हुए हैं। नेक्स्ट है हमारे पास नेटवर्क वायरस। नेक्स्ट क्या है? नेटवर्क वायरस। इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि अगर इसका किस, इस वायरस का किससे रिलेशन है? हमारे नेटवर्क से, हमारे नेटवर्क से। तो अब क्या होगा, अगर हमारे पास नेटवर्क वायरस हमारे फ़ोन में, हमारे कंप्यूटर पर या लैपटॉप पर आ जाता है तो क्या करता है? ये हमारे नेटवर्क को बहुत ही कम कर देता है। क्या कर देता है? बहुत ही हमारे नेटवर्क को ये कम कर देता है। और ये कौन से नेटवर्क को कम करता है? हमारे लोकल एरिया नेटवर्क को ये सबसे ज़्यादा कम करता है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे लैन भी कहते हैं। इसके कुछ उदाहरण आपके पास यहाँ पर एग्जाम्पल दिए हुए हैं, निम्बा और एस क्यू एल स्लैमलर। अब ये क्या है, आपके पास कुछ उदाहरण यहाँ पर दिए हुए हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास स्टील्थ वायरस। क्या है इसका नाम? नेक्स्ट है हमारे पास स्टील्थ वायरस। अब ये वायरस आपके पास क्या होता है? ये वायरस वो वायरस है जो हमारी एंटी वायरस चीज़ें होती हैं। जैसे हमने कोई एप्लीकेशन डाउनलोड की होती है कि हमारे फ़ोन में या हमारे कंप्यूटर में वायरस ना आए, तो ये उन्हें ही हार्म पहुंचाती है, उन्हें ही क्या करती हैं, ये नुकसान पहुंचाती हैं, जिससे हमारा जो कंप्यूटर है अगर ये वायरस उसके अंदर आ जाता है तो हमारा कंप्यूटर ख़राब भी हो सकता है। आज मैंने आपको ये थ्री जो वायरसेस हैं अच्छे से समझा दिए हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कॉल या मैसेज करके पूछ लें।
नहीं तो आप ऑनलाइन क्लास में भी अपने क्वेश्चन पुट कर सकते हैं। आज की क्लास में आपके लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.